हेलो फ्रेंड्स, क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि अचानक से घर में मेहमान आ जाए और समझ में ना आए कि उन्हें क्या दे? तो आज मैं आपके साथ ऐसे ही नाश्ते की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिसे हम बहुत कम तेल में और कच्चे आलू से बनाएंगे झटपट। तो यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं। तो यहाँ पर ग्रेटर से हम इनको ग्रेट कर लेंगे। हमें इन्हें मोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट करना है, पतले वाले ग्रेटर से बिल्कुल भी ग्रेट नहीं करना क्योंकि लच्छे थोड़े से यहाँ पर मोटे ही दिखने चाहिए। इस नाश्ते की खासियत यही है कि आप इसको 10 मिनट में बिना किसी तैयारी के झटपट कम तेल में बना सकते हैं, ज़्यादा ऑयली भी नहीं लगता। तो यहाँ पर मैंने तीनों आलू को कद्दूकस कर लिया है। आप आलू की मात्रा अपने हिसाब से घटा या बढ़ा भी सकते हैं। आप थोड़ा ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा आलू ले सकते हैं या फिर दो आलू से भी बना सकते हैं। तो चलिए अब इसमें खूब सारा स्टार्च है तो यहाँ पर हमने पानी ले लिया है। अब इस पानी में हम इन आलू के लच्छों को बहुत अच्छे से धोकर वॉश कर लेंगे। तो यानी कि तीन से चार बार अच्छे से हमें इन लच्छों को यहाँ पर धोना है। तो चलिए मैं यहाँ पर इनको धोकर लेके आती हूँ। और ये देखिए मैंने अच्छे से आलू के लच्छों को धो लिया है और जो इसका पानी है उसको निचोड़ दिया है। पानी हमें बहुत अच्छे से निचोड़ के लेना है, तो आप स्ट्रेनर से निचोड़ लें या फिर हाथों से ही निचोड़ लें या फिर किसी सूती कपड़े से निचोड़ लें। साथ में एक प्याज डाली है लंबी कतरन में कट कर कर, एक गाजर डाल रहे हैं, इसको भी मैंने यहाँ पर कद्दूकस करके ऐड किया है। और साथ में दो हरी मिर्च ली है जिसको बारीक कट कर कर लिया है। अगर आप हरी मिर्च नहीं डालना चाहते या बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप स्किप कर सकते हैं। साथ में थोड़ा सा ऊपर से डाल दिया हरा धनिया। अब इस मिक्सचर में जाएंगे कुछ बेसिक से मसाले। तो आधा चम्मच मैं यहाँ पर कुटी हुई मिर्च ले रही हूँ। मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा बैलेंस कर कर डालें जितना आप खाते हैं। और एक चौथाई चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ चाट मसाला, एक चौथाई चम्मच ही मैंने यहाँ पर डाला है गरम मसाला, होममेड मसाला है। आधा चम्मच डालेंगे यहाँ पर पिसा हुआ धनिया पाउडर और साथ में हम यहाँ पर डालेंगे आधा चम्मच ही कच्चा जीरा। कच्चा जीरे का फ्लेवर इस नाश्ते में बहुत अच्छे से आएगा तो डालेगा ज़रूर। और स्वाद अनुसार डालेंगे यहाँ पर नमक। तो इस मसालों को हम एक बार आलू के लच्छों के साथ अच्छे से एक बार इन्हें सूखा ही मिक्स कर देंगे, जिससे जो हमने इसमें नमक ऐड किया है वो इन सब्जियों में जाकर अच्छे से पानी रिलीज़ कर दे, क्योंकि हमें ऊपर से इसमें कोई भी पानी ऐड नहीं करना है। अब यहाँ पर ले रहे हैं हम यहाँ पर आधा कप चावल का आटा। हमें इसमें ना सूजी, बेसन, आटा, मैदा कुछ भी यूज़ नहीं करना है, सिर्फ चावल का आटा यूज़ करना है। इससे जो हमारा नाश्ता है वो अच्छे से बाइंड भी होगा और नाश्ता कुरकुरा बनेगा। साथ में एक पिंच हल्दी डाली है। हल्दी की मात्रा ज़्यादा नहीं रखनी है, नहीं तो जो कलर है वो येलो येलो ज़्यादा हो जाएगा। तो हल्दी की मात्रा बहुत कम मात्रा में डालनी है, तो एक पिंच ही डालेंगे, उससे भी बहुत अच्छा कलर आ जाएगा। तो सूखे ही हमने चावल का आटा डाल के बहुत अच्छे से एक बार इन्हें दोबारा से मिक्स दे दिया है। अब यूज़ करेंगे हम हाथ का, क्योंकि हमने इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है, तो इसलिए ये अच्छे से चम्मच से नहीं होगा। हाथों से हमें इसको बहुत अच्छे से मिक्स करना और ये हो भी जाएगा। और जैसे कि आपको देखकर पता लग रहा होगा जो हमारा मिक्सचर है बहुत अच्छे से गुथा गुथा हो गया है, अच्छे से बाइंड हो रहा है। तो ये आलू के लच्छों का मिक्सचर बनकर हमारा तैयार है। तो एक बार हाथों को पहले अच्छे से वॉश कर ले, धो ले।
उसके बाद हाथों को थोड़ा सा ऑयल लेके हम यहाँ पर चिकना कर लेंगे। तो इस मिक्सचर में से रोटी जितना यहाँ पर पोर्शन लेकर हम इसको पहले गोल कर लेंगे और फिर हथेलियों से इस तरीके से चपटे करके एक टिक्की की शेप दे देंगे। शेप आप यहाँ पर कोई भी दे सकते हैं, कटलेट शेप भी दे सकते हैं, पर इस तरीके की शेप देने से नाश्ता हमारा बहुत अच्छे से पक जाएगा, ऊपर नीचे मतलब यानी अंदर से भी। तो बस इसी तरीके से सारे मिक्सचर में से हमने यहाँ पर टिक्कियाँ बनाकर रेडी कर ली है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर मैंने एक पैन चढ़ाया, आप तवा भी ले सकते हैं। हल्का सा तेल डालेंगे, बस ज़्यादा नहीं डालना है, बहुत हल्का तेल डालना है। कम ऑयल में ही नाश्ता बहुत अच्छे से सिक जाएगा और बहुत अच्छे से बन भी जाएगा। जब नीचे से हमारी जो इस नाश्ते की सतह है वो सिक जाए, उसी के बाद ही हमें इसको यहाँ पर पलटना है। तो यहाँ पर किसी स्पैचुला से इस तरीके की झरनी से आप इसको यहाँ पर ईजिली पलट दीजिए। बहुत आसानी से पलटा जाता है, ना टूटता है और ना ही फूटता है। और ये देखिए कितना अच्छा, कितना बढ़िया कलर आया है। बस इसी तरीके से नीचे से भी हमें दूसरी साइड से भी अच्छा करकरारा होने तक सेकना है। ऊपर नीचे यानी दोनों साइड से जब तक नाश्ता हमारा बहुत अच्छे से कुरकुरा ना हो जाए तो आप इसको एक से दो बार बीच में अच्छे से पलट दीजिए। और ये देखिए नाश्ते पे बहुत अच्छा कलर आया और बहुत अच्छे से नाश्ता हमारा क्रंची हो गया है। तो चलिए अब इसको निकाल लेते हैं। और हाँ, जो नीचे बचा हुआ एक्स्ट्रा तेल है, यानी कि हमने जितना तेल लिया था वो भी हमारा बच गया है। तो आप भी अगर कम तेल में कुछ चटपटा सा नाश्ता बनाने की सोच रहे हैं तो एक बार आप इस आलू के नाश्ते को ज़रूर से ट्राई करें। सच में आपको बहुत अच्छा लगेगा। आप इसको केचप चटनी के साथ भी खा सकते हैं या रूखा भी खाएंगे तो ये बहुत टेस्टी लगने वाला है। बच्चों के लंच बॉक्स में इंस्टेंट अगर कुछ नाश्ता बना के देना है तो आप इस नाश्ते को दे सकते हैं। तो आज की रेसिपी में आपको कुछ भी अच्छा लगा हो तो एक छोटा सा कमेंट जरूर दीजिएगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप चैनल पर नए आए हो तो। मिलते हैं नए दिन नए रेसिपी के साथ। Thanks for watching.